Subscribe to E-Way Study Hub and don't forget to press the bell icon for latest updates.
दोस्तों आई होप आपने हमारा प्रीवियस वीडियोज़ देखा होगा। प्रीवियस वीडियोज़ में हमने सबसे पहले वीडियो में इंट्रोडक्शन, माइक्रोवेव के इंट्रोडक्शन, उसके applications, उसके प्रॉपर्टीज़, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस किया था। और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हमने क्लिस्ट्रॉन, कई microwave devices, klystron, two cavity klystron, multi multi cavity klystron और रिफ्लेक्स क्लिस्ट्रॉन के बारे में उनकी वर्किंग को डिटेल से डिस्कस किया था। Now the next microwave device है magnetron. ये बहुत इंपॉर्टेंट microwave डिवाइस है और आपके एग्जाम में इसके कंस्ट्रक्शन, इसकी वर्किंग, इसके types और इसके applications के बारे में लिखने के लिए आता है। तो आइए इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, कैविटी magnetron एक तरह का हाई पावर्ड वैक्यूम ट्यूब होता है जो कि माइक्रोवेव जनरेट करने के लिए काम आता है। मतलब ये भी एक ऑसिलेटर की तरह वर्क करता है, लेकिन ये ऑसिलेटर की तरह तब वर्क करता है जब इसमें इसमें मेटल कैविटीज़ का यूज किया जाता है और जब इसमें इलेक्ट्रॉन गन से इमिट हुई इलेक्ट्रॉन्स की बीम जो है जब मैग्नेटिक फील्ड के इंटरेक्शन में आती है तो वो माइक्रोवेव जनरेट करती है। और इससे क्या है, इससे हाई पावर की माइक्रोवेव जनरेट होती है, हाई फ्रीक्वेंसी की माइक्रोवेव को जनरेट किया जाता है। अब magnetron का यूज एम्पलीफायर के रूप में नहीं कर सकते, मतलब अगर हमें सिग्नल को इंटेंसिटी को इंक्रीज करना है तो उसके लिए हम magnetron का यूज नहीं कर सकते। magnetron सिर्फ सिर्फ ऑसिलेटर के रूप में यूज करने के लिए ही बना है। ये वैक्यूम ट्यूब पे जो हम सिग्नल अप्लाई करते हैं, माइक्रोवेव सिग्नल, उससे डीसी इलेक्ट्रिसिटी से सिग्नल को जनरेट करने का काम करता है, माइक्रोवेव जनरेट करता है। आइए इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में जानते हैं। कंस्ट्रक्शन, तो इसके कंस्ट्रक्शन में क्या है, the cavity magnetron consist a large solid cylinder of metal with a hole drilled through the centre of the circular face. तो ये एक तरीके का मेटल का एक पूरा सिलेंडर होता है जिसमें बीच सेंटर में एक ड्रिल किया गया होता है, मेटल से एक ड्रिल किया गया होता है, और इसमें the wire acting as the cathode, और इसमें एक वायर डाली गई होती है जो कैथोड की तरह एक्ट करती है। And is run down the centre of this hole and the metal block itself forms a anode. और पूरा मेटल का जो ये हिस्सा होता है ये एनोड की तरह वर्क करता है। तो इसके कंस्ट्रक्शन को और अच्छे से देखते हैं, थोड़ा जूम कर लेते हैं।
इसके कंस्ट्रक्शन में आप देख रहे हो कि इसमें कई सारी कैविटीज़ का यूज किया जाता है। इसमें कई सारी कैविटीज़ होती हैं जिसको रेजोनेटिंग कैविटीज़ कहते हैं। और सबसे ऊपरी हिस्से में ये एक आउटपुट कपलिंग लूप होता है जहाँ से हमें आउटपुट प्राप्त होता है, जो कि जो सिग्नल होता है माइक्रोवेव का वो वेवगाइड के रूप में बाहर निकलता है यहाँ से। ये पूरा ब्लॉक एनोड की तरह काम करता है और ये बीच में जो होल होता है इसमें एक मटेरियल डाला गया होता है जो कि कैथोड के रूप में यूज करता किया करता है। और ये लीड दो वायर्स निकली होती हैं जिससे हम इलेक्ट्रिक सप्लाई देके, डीसी सप्लाई देके इस कैथोड को हीट करने का काम करते हैं। दोस्तों, magnetron का टिपिकल डिज़ाइन यानी व्यवहारिक डिज़ाइन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आइए अब हम magnetron की वर्किंग को समझते हैं। तो if you switch, uh, switch on a simple magnetron, electron would boil off from the heated cathode and zip across the anode in a straight line. तो जब आप यहाँ से सिग्नल अब डीसी वोल्टेज देते हैं तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से इमिट होना प्रारंभ हो जाता है और इलेक्ट्रॉन इमिट होकर के सीधे एनोड की तरफ भागने की कोशिश करता है, एनोड की तरफ निकलने की कोशिश करता है। The anode has holes और slots cut into it called cavities. और एनोड में क्या है, होल्स या स्लॉट्स कटे होते हैं जिनको कैविटीज़ कहते हैं, ठीक है। तो इन कैविटीज़ में क्या होता है, a powerful magnet is placed underneath the anode to generate a magnetic field along the length of the tube parallel to the cathode. मतलब ये है कि जो ये कैविटीज़ होती हैं, कैथोड के पैरेलल में एक मैग्नेटिक फील्ड लगाई गई होती है। इसके ऊपर अलग से यहाँ किनारे में और नीचे में मैग्नेट लगाया गया होता है, जिससे क्या होता है, यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। जब इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड की तरफ बाहर निकलने की कोशिश करता है तो चूँकि कैथोड पर उस समय एक डीसी वोल्टेज अप्लाई किया गया होता है, जिससे इस पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड का प्रभाव होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड इसके आसपास बनी होती है और जो मैग्नेट लगा होता है इससे एक मैग्नेटिक फील्ड इस साइड होती है। तो उस समय इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के थ्रू होके गुजरता है, जिससे उसको एक फोर्स का फील होता है, उसके ऊपर एक फोर्स का अनुभव करता है, जिससे वो एक स्ट्रेट लाइन में जाने की अपेक्षा ऐसे गोल एक कर्व पाथ में घूमने लगता है। जो रेड क्रॉस लाइन दिख रही है वैसे ही ये कर्व पाथ में घूमने लगता है और आगे बढ़ता चला जाता है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन ऐसे कर्व पाथ में घूमते हुए किसी कैविटी के इंटरेक्ट में आता है तो वो रेजोनेट होना प्रारंभ हो जाता है और उससे एक माइक्रोवेव रेडिएशन प्रारंभ हो जाता है। इस रेडिएशन से अगली कैविटी में भी रेजोनेशन प्रारंभ हो जाता है और इस तरह हर कैविटी में रेजोनेशन प्रारंभ हो जाता है, जिससे एक माइक्रोवेव जनरेट होता है और रेडिएशन के रूप में जनरेट होता है और ये radiation out, output coupling loop, loop coupling द्वारा यहाँ से बाहर हो जाता है, जो वेव गाइड द्वारा कलेक्ट कर लिया जाता है। Types of magnetron.
तो magnetron कई types के होते हैं, उनके शेप एंड साइज के हिसाब से अलग-अलग टाइप के magnetron का नाम रखा गया है, जैसे cavity magnetron, cylindrical magnetron, circular magnetron, rectangular magnetron और स्पुटरिंग magnetron. तो magnetron का के types का उतना ज़्यादा यूज नहीं है आपके डिप्लोमा में, उसके बारे में इतना नहीं आता, सिर्फ types ही पूछा जाता है और शायद वो भी नहीं पूछा जाता है, लेकिन इसके वर्किंग के बारे में काफ़ी ज़्यादा आता है। तो आप इसे अच्छे से पढ़ें। और नेक्स्ट अब हम देख रहे हैं इसके applications के बारे में। तो microwave application for the magnetron include radar, microwave oven and lighting system. तो magnetron का यूज वहाँ किया जाता है जहाँ पे हाई पावर की microwave सिग्नल का, अ, ज़रूरत होती है, उसे जनरेट करना होता है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ किया जाता है? रडार में magnetron का यूज किया जाता है, microwave ओवन में यूज किया जाता है जहाँ पे हाई पावर की बीम चाहिए होती है, और लाइटिंग सिस्टम में। रडार में कैसे यूज किया जाता है? तो in radar devices magnetron are where magnetrons use very short pulses of applied voltage. तो magnetron क्या करता है? वेरी शॉर्ट पल्सेस को यूज करता है अप्लाइड वोल्टेज के। और microwave ओवन में waveguide leads to a part in the cooking chamber. और उससे क्या है, microwave ओवन में जो magnetron है वो एक microwave सिग्नल जनरेट करता है और इससे हीटिंग उत्पन्न हो जाती है। microwave में की एक हीटिंग प्रॉपर्टी होती है कि जब बहुत ज़्यादा संख्या में माइ-, microwave किसी एक पॉइंट पे दिया जाता है तो उससे एक हीट उत्पन्न होता है, जिससे उस कुकर के अंदर रखा खाना या microwave के अंदर जो भी चीज़ रखी गई होती है वो कुक हो जाती है। और लाइटिंग सिस्टम में भी इसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो वीडियो को Like करें, comment करें और channel को subscribe करना ना भूलें। Thank you.